फिरोजाबाद में पड़ोसी युवक द्वारा दो मासूमों के साथ खेत में दुष्कर्म करने के प्रयास का मामला सामने आया है। घटना की जानकारी होने के बाद मासूमों के परिजनों ने आरोपी के खिलाफ थाने में लिखित शिकायत दी। पुलिस ने शिकायत के आधार पर मुकदमा दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। घटना फिरोजाबाद के थाना रामगढ़ क्षेत्र के एक गांव की है, जहां पड़ोस के रहने वाले रामू नामक युवक ने शराब के नशे में मासूम सगी दो बहनों से दुष्कर्म का प्रयास किया। दरअसल दोनों बहनें अपने घर पर थीं, तभी पड़ोस का रहने वाला रामू नामक युवक शराब के नशे में वहां पहुंच गया और बच्चियों को अकेला पाकर बहला फुसला कर पास ही गन्ने के खेत में ले गया और उनके साथ दुष्कर्म का प्रयास किया। इसकी जानकारी कुछ पड़ोसियों को हुई और वे पड़ोसी खेत पर पहुंचे, तभी आरोपी लोगों की आवाज सुनकर मौके से फरार हो गया। इसकी जानकारी परिजनों को हुई तो परिजन दोनों मासूमों को लेकर थाने पहुंचे और घटना की लिखित शिकायत दी। शिकायत के बाद पुलिस ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर आरोपी की तलाश शुरू कर दी है। फिलहाल आरोपी पुलिस की गिरफ्त से फरार है। वहीं एसपी सिटी मुकेश चंद्र मिश्रा ने बताया कि मासूमों के परिजनों की शिकायत पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है, विधिक कार्रवाई की जा रही है। जल्द ही आरोपी को गिरफ्तार कर जेल भेजा जाएगा।
ये बच्चे यहाँ क्या कहते हैं घर पे थे, तो ये व्यक्ति है ईख में रामू नाम का, तो इसने क्या कहते हैं बच्चों को फुसला के बहला करके लिवा करके ले गया है ईख में। इसने कपड़े लत्ते उतारे हैं बच्चियों के।
कितनी बड़ी बच्चियां हैं आपकी?
8 साल की है, एक 6 साल की है।
इनके साथ कोई दुष्कर्म भी हुआ है कि केवल कपड़े उतारे हैं?
कपड़े उतारे हैं, उंगली भी करी है उसने।
कहाँ का रहने वाला है व्यक्ति?
रेपरा का।
क्या कार्रवाई चाहते हैं, किस तरह की कार्रवाई होगी?
मैं तो ये चाहता हूँ कि सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
पकड़ा गया क्या वो?
अभी नहीं पकड़ा गया है।
सर, थाना रामगढ़ क्षेत्र में घटना हुई है, किस तरह की घटना, किस तरह का मामला है?
थाना रामगढ़ में रैपुरा में एक महिला ने अपने दो बच्चियों, जिनकी उम्र 8 वर्ष और 6 वर्ष है, के साथ अश्लील हरकत करने का आरोप एक रामू नामक युवक पे लगाया है। तहरीर प्राप्त करके तत्काल मुकदमा पंजीकृत कर दिया गया है और आवश्यक विधिक कार्रवाई प्रारंभ कर दी गई है और शीघ्र ही इसकी गिरफ्तारी करके अग्रिम कार्रवाई की जाएगी।